चलिए अब जानते हैं Crane लिफ्टिंग सेफ्टी के बारे में कि इसके ऊपर कौन से ऐसे 10 क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं और उसका आपने किस तरीके से आंसर देना चाहिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि what is the part of crane, यानी कि Crane के कौन से पार्ट है। तो सिंपली आपको यह आंसर देना है कि सर Crane में बूम होता है, स्लिंग होती है, शैकल होती है, एंटी टू ब्लॉक डिवाइस होता है, आउटरिगर्स होते हैं, ऑक्सिलरी हॉइस्ट होती है, पुल्ली होती है, वेब स्लिंग होती है, लोड मूवमेंट इंडिकेटर होता है, एक्सेट्रा। तो ये जो सारे पार्ट्स है ये आपको उनको बताना है। फिर उसके बाद आपको ये सवाल पूछा जा सकता है कि what are the types of crane, यानी कि Crane के कौन से टाइप्स होते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली ये आंसर देना है कि सर Crane के जो है वो मेन दो टाइप्स होते हैं, उसमें एक मोबाइल Crane आती है और दूसरी स्टेशनरी Crane आती है। तो मोबाइल Crane में जैसे कि truck mounted, crawler, all terrain, hydra crane, ये जो है ये मोबाइल Crane के टाइप्स होते हैं। और फिर स्टेशनरी Crane के जो एग्जाम्पल है वो आपको देने हैं कि tower crane, gantry crane, floating crane, rail road crane, EOT crane etcetera. तो इस प्रकार आपको उनको आंसर देना है कि Crane के जो है वो मेनली टू टाइप्स होते हैं, जो है मोबाइल Crane और दूसरा है स्टेशनरी Crane, और फिर उसके आप एग्जाम्पल बता सकते हो। फिर उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो पूछ सकते हैं कि what are the requirements for a crane lifting, यानी कि Crane लिफ्टिंग की कौन सी रिक्वायरमेंट्स है। तो उसमें आपको बताना है कि सर Crane की जो पोजीशन है वो फर्म और ग्राउंड लेवल पर ही होनी चाहिए और साथ ही में उसके जो आउटरिगर है वो फुल्ली एक्सटेंडेड होने चाहिए। फिर उसके बाद आपको बताना है कि आउटरिगर के लिए आपको रिगर पैड का इस्तेमाल करना है और Crane के जो टायर है वो ग्राउंड लेवल से थोड़े अप होने चाहिए। वहाँ पर सर्टिफाइड रिगर और सर्टिफाइड Crane ऑपरेटर होना चाहिए। सेफ लोड इंडिकेटर जो है वो वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए। Crane से लिफ्टिंग करने से पहले उसको आपको इंस्पेक्शन करना बहुत ही ज़रूरी है कि उसमें कहीं लीकेज तो नहीं है। किसी भी लोड को Crane के ज़रिए लिफ्ट करने से पहले पता होना चाहिए कि उस लोड का वेट कितना है और साथ में आपको ये कंफर्म करना है कि उस लोड की सेफ वर्किंग लिमिट जो है वो Crane के अंडर आती है। फिर उसके बाद जो है सेफ्टी डिवाइसेस जो भी है उसको बाईपास नहीं करना है, जो स्विंग रेडियस है उसको बैरिकेडेड करना है और उसके अंदर किसी भी अनऑथराइज पर्सन्स को एंट्री नहीं देना है। लिफ्टिंग के लिए जो भी टूल्स का इस्तेमाल करने वाले हैं वो सारे के सारे जो भी टूल्स हैं उसमें कोई भी डिफेक्ट नहीं होना चाहिए। विंड स्पीड जो है वो नॉर्मल यानी कि 32 किलोमीटर पर आवर के नीचे ही होना चाहिए। और फिर उसके बाद आपको बताना है कि जो भी क्रिटिकल लिफ्टिंग है उसके लिए लिफ्टिंग प्लान होना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपको बतानी है जब भी वो आपसे क्वेश्चन पूछेंगे कि Crane लिफ्टिंग की क्या रिक्वायरमेंट होती है।
फिर उसके बाद का जो क्वेश्चन है जो आपको पूछा जा सकता है वो है व्हाट इज़ लिफ्टिंग प्लान, यानी कि लिफ्टिंग प्लान क्या होता है, इसका आपको आंसर देना है। तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर क्रिटिकल लिफ्ट के लिए जो प्लानिंग की जाती है उसके लिए जो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया जाता है उसे लिफ्टिंग प्लान कहते हैं, जिसमें मतलब उस क्रिटिकल लिफ्ट में जो भी इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल हो रहा है या फिर जो भी लोड का इस्तेमाल हो रहा है उसका टोटल कैलकुलेशन उसमें किया जाता है। उस लिफ्टिंग प्लान में होता है कि जिस लोड को आप उठा रहे हो उस लोड की कैपेसिटी कितनी है, साथ ही में उस लोड को उठाने के लिए जो भी लिफ्टिंग टूल्स का आप इस्तेमाल करने वाले हो वो टूल्स कौन से हैं, उसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी कितनी है, और फिर उस लोड को उठाने के लिए कौन सी Crane का इस्तेमाल किया जा रहा है, उसकी कितनी कैपेसिटी है, ये सारी इन्फॉर्मेशन उसमें होती है। और फिर उसके बाद आपको इंश्योर करना है कि सेफ लिफ्टिंग जो प्रोसीजर है वो लिफ्टिंग के लिए फॉलो की जा रही है। जैसे कि जो भी ऑब्जेक्ट है जिसको उठाना है उसका जो वेट है या फिर उसका जो साइज़ है जो लिफ्टिंग प्लान में मेंशन किया गया है उसी को लिफ्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं वो उसमें इंश्योर करना है। साथ ही में आपको ये इंश्योर करना है कि लिफ्टिंग के लिए जिस Crane का इस्तेमाल हो रहा है उसी Crane को आपने लिफ्टिंग प्लान में मेंशन किया है। फिर आपको इंश्योर करना है कि Crane की पोजीशन क्या है, लोड का लोकेशन क्या है, लोड का साइज़ क्या है, उसके लिए कौन सी स्लिंग इस्तेमाल हो रही है, लोड चार्ट क्या है, इन सारी चीज़ों को आपको इंश्योर करना होता है। तो ये सारी बातें आपको बतानी है जब भी वो आपको क्वेश्चन करेंगे लिफ्टिंग प्लान के बारे में। फिर उसके बाद का क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि स्लिंग को आप कैसे इंस्पेक्ट कर सकते हो। तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर स्लिंग का इस्तेमाल करने से पहले उसको इंस्पेक्शन करना बहुत ही ज़रूरी है और इस स्लिंग का जो है वो पूरे तरीके से पीरियोडिकली आपको इंस्पेक्शन करना है। उसमें अगर आपने देख लिया कि ओरिजिनल आउटसाइड उसका जो डायमीटर है, जो आउटसाइड इंडिविजुअल उसकी जो वायर्स होती है उसका अगर वन थर्ड भी अगर ख़राब हो गया तो इमीडिएटली आपको उसको रिजेक्ट करना है। उसमें अगर सेवर कोरोजन आते हैं तब भी आपको उसको इमीडिएटली रिजेक्ट करना है। फिर उसमें आपको चेक करना है कि उसमें कोई डिस्टॉर्शन है क्या, जैसे कि उसमें कोई किंकिंग है क्या, उसमें कोई क्रशिंग है क्या, बर्ड केजिंग उसमें आई है क्या, वो भी उसमें आपको इंस्पेक्ट करना है। फिर उसमें आपको देखना है कि उसमें कोई ब्रोकन वायर तो हुए नहीं है, वो भी उसमें आपको चेक करना है। फिर उसमें आपको देखना है कि जो भी आई स्प्लाइसेस है उसकी, उसमें कहीं पर पुल तो नहीं हुआ है, वो भी उसमें आपको देखना है। फिर उसमें देखना है कि हीट की वजह से कहीं वो स्लिंग डैमेज तो नहीं हुई है, वो भी उसमें चेक करना है। फिर उसके बाद आपको देखना है कि स्लिंग के जो भी वायर्स है या फिर जो भी स्ट्रैंड्स है उसमें कहीं पर डिफॉर्मेशन तो नहीं आया है, वो भी आपको चेक करना है। और फिर लास्ट में जब आपने ये सारा इंस्पेक्शन कर लिया और आपको लग रहा है कि ये जो स्लिंग है ये अच्छी कंडीशन में है, तब आपको उसमें कलर कोडिंग करना है। तो ये जो सारे पॉइंट्स है ये आपको बताने हैं जब भी वो आपसे सवाल पूछेंगे कि स्लिंग को कैसे इंस्पेक्शन करना है।
फिर उसके बाद का जो क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है वो है कि व्हाट इज़ वर्किंग रेडियस, यानी कि वर्किंग रेडियस क्या होता है उसका आपको आंसर देना है। तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर वर्किंग रेडियस यानी कि मैक्सिमम डिस्टेंस होता है जहां पर Crane का बूम जो है वो लिफ्ट करने के लिए पहुंचता है या फिर किसी भी लोड को लोअर करने के लिए वहां पर पहुंचता है, तो उस मैक्सिमम डिस्टेंस को वर्किंग रेडियस कहते हैं। फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what are the safety devices in crane. तो उसके लिए आपको सिंपली ये आंसर देना है कि sir anti toe block device, anemometer, limit switch and level indicator. तो ये सारे जो सेफ्टी डिवाइसेस है ये Crane में इंस्टॉल होने चाहिए। फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि व्हाट इज लोड चार्ट। तो सिंपली आपको ये आंसर देना है कि सर लोड चार्ट यानी कि ये एक सिस्टमैटिक और ग्राफिक डिवाइस होता है जो इंडिकेट करता है कि जब भी आप मशीन से परफॉर्मेंस करते हो तो उस दौरान कितने अमाउंट ऑफ वर्क जो है यानी कि कितना लोड जो है वो आपको कितने बूम एंगल में उठाना है, कितने रेडियस में उठाना है, वो आपको तय करके देता है। फिर उसके बाद आपको सवाल पूछा जा सकता है कि what is P W A double S. तो इसका मीनिंग आपको पता होना चाहिए, वो आपको आंसर देना है। P W A double S यानी कि प्रॉक्सिमेटली वार्निंग अलार्म सिस्टम। ये जो सिस्टम है ये इंस्टॉल की जाती है हेवी इक्विपमेंट्स में, जैसे कि एक्सकेवेटर हो या फिर बुलडोजर हो। और ये जो सिस्टम है ये ऑटोमेटिकली अलार्म देता है कि जब भी कोई पर्सन उस इक्विपमेंट के नज़दीक यानी कि पाँच मीटर की दूरी पर होता है तो वो ऑटोमेटिकली अलार्म देता है। मतलब उस इक्विपमेंट का पाँच मीटर का जो रेडियस है उसके नज़दीक अगर कोई पर्सन आता है तो वो ऑटोमेटिकली अलार्म देता है। फिर उसके बाद का जो सवाल है वो आपको पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा डिवाइस है जो इंडिकेट करता है कि Crane का बूम एंगल कितना है। तो सिंपली आपको यह आंसर देना है कि सर उसका नाम है boom angle indicator. Boom angle indicator जो है वो एक डिवाइस है जो इंडिकेट करता है कि Crane का कितना बूम एंगल होता है। चलिए अब जानते हैं scaffolding सेफ्टी के बारे में कि इसके ऊपर कौन से दस क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। कपलिंग होता क्या है? स्कैफोल्डिंग में सबसे इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट जो है वो कपलिंग होता है। कपलिंग का जो इस्तेमाल है वो एक पाइप से दूसरे पाइप को कनेक्ट करने के लिए या फिर स्ट्रक्चर को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। चलिए अब जानते हैं कि टाइप्स ऑफ कपलिंग यानी कि क्लैम्प्स कितने होते हैं। तो सबसे पहला है सिंगल कपलर यानी कि पुट लॉक कपलर। फिर उसके बाद है प्लैंक कपलर जिसे जाली क्लैम्प भी कहा जाता है और साथ ही साथ उसको बीआरसी भी कहा जाता है। बीआरसी यानी कि बोर्ड रिटेंशन कपलर।
फिर उसके बाद है डबल कपलर, जिसे राइट एंगल कपलर भी कहा जाता है, यानी कि जिसे फिक्स क्लैम्प भी कहते हैं। फिर उसके बाद है स्विवेल कपलर, यानी कि जिसे चालू क्लैम्प भी कहते हैं। फिर उसके बाद है ग्रेडर कपलर, जिसे बीम क्लैम्प भी कहा जाता है। फिर उसके बाद है लैडर कपलर। फिर उसके बाद स्लीव कपलर, जिसे हम बॉक्स क्लैम्प भी कहते हैं। और फिर उसके बाद आता है जॉइंट पिन। चलिए देखते हैं कि स्कैफोल्डिंग एक्टिविटी के वक्त हमें कौन से हजार्ड का सामना करना पड़ता है और उसमें क्या हजार्ड होते हैं। तो सबसे पहले है फॉल्स फ्रॉम एलिवेशन, एलिवेशन से गिरने का खतरा, स्ट्रक बाय इलेक्ट्रोक्यूशंस। थर्ड है scaffold कोलैप्स, पूरी की पूरी scaffold जो है वो कोलैप्स हो सकती है। बैड प्लैंकिंग, यानी कि जो प्लैंक्स है अगर आपने बराबर अगर नहीं रखे हैं तो भी वो एक हजार्ड है। फिर है फॉलिंग ऑफ मटेरियल, कोई भी जो चीज़ है स्कैफोल्डिंग के ऊपर से नीचे गिर सकती है। फॉलिंग ऑफ टूल्स, कोई भी लूज मटेरियल या फिर टूल्स अगर आप यूज़ कर रहे हो तो वो भी टूल्स ऊपर से नीचे गिरने का खतरा है। लूज सॉइल, अगर सॉइल लूज है उसके ऊपर अगर आप scaffold बना रहे हो तब भी वो scaffold गिरने का खतरा है, यानी कि लूज सॉइल जो है वो एक हजार्ड है। Excavation नियर द scaffold, यानी कि जहां पर भी scaffold खड़ी की गई है उसके नज़दीक अगर मान लो कोई Excavation होता है तब उस Excavation से वो scaffold गिरने का खतरा है, यानी कि Excavation नियर द scaffold ये एक हजार्ड है। इनकॉम्पिटेंट स्कैफोल्डर, यानी कि जो स्कैफोल्डर नहीं है, जिसको उस काम के बारे में जानकारी नहीं है, उसके अलावा अगर मान लो दूसरा कोई पर्सन स्कैफोल्डिंग का काम करता है जिसके पास उसकी कॉम्पिटेंसी नहीं है, वो भी एक खतरा है, यानी कि इनकॉम्पिटेंट स्कैफोल्डर। तो चलिए देखते हैं कि स्कैफोल्डिंग के वक्त कौन से प्रिकॉशंस लेने की आपको ज़रूरत है। तो सबसे पहले देखते हैं कि प्रोटेक्शंस फ्रॉम फॉल्स, यानी कि गिरने से बचने के लिए आपको क्या करना है। तो गिरने से बचने के लिए आपको सबसे पहले गार्डरेल लगानी है। तो गार्डरेल में क्या-क्या आता है, तो टू बोर्ड्स आते हैं, मिड रेल आते हैं, टॉप रेल आते हैं। इस प्रकार आपको गार्डरेल करना है ताकि कोई भी पर्सन्स को ऊपर से नीचे गिरने से आप बचा सको। और सेकंड आता है पर्सनल फॉल अरेस्ट सिस्टम, उसमें आता है एंकरेज, यानी कि आप जहां पर काम कर रहे हो उसका एंकरिंग पॉइंट सही होना चाहिए। जो भी आप जहां पर भी स्कैफोल्डिंग का काम कर रहे हो उसके लिए प्रॉपर लाइफलाइन होनी चाहिए ताकि आप अपना फुल बॉडी हार्नेस उसमें हैंग कर सको। अब देखते हैं कि स्कैफोल्डिंग सिस्टम में कौन से टैग का इस्तेमाल होता है और हर टैग का क्या मीनिंग है। तो स्कैफोल्डिंग एक्टिविटी के वक्त टोटल तीन टैग का इस्तेमाल होता है, एक है ग्रीन, दूसरा है येलो और तीसरा है रेड। ग्रीन टैग का ये मीनिंग होता है कि सेफ फॉर यूज, यानी कि जो भी scaffold को ग्रीन टैग लगा हुआ है वो scaffold सेफ है और वो काम करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं।
दूसरा है येलो। येलो टैग का मीनिंग ये होता है कि उस scaffold में कुछ मॉडिफिकेशन करना है और उस येलो टैग में केवल स्कैफोल्डर पर्सन्स ही काम कर सकते हैं जो कॉम्पिटेंट पर्सन्स हैं। और थर्ड वन है रेड टैग। रेड टैग यानी कि कोई भी scaffold इरेक्शन करने से पहले हमें रेड टैग पुटअप करना पड़ता है ताकि जो भी ऑथराइज पर्सन है, कॉम्पिटेंट पर्सन है, जो भी स्कैफोल्डर है, वही उसके ऊपर काम कर सके जब तक scaffold कंप्लीट नहीं हो जाती। उसके अलावा दूसरा कोई भी पर्सन उस scaffold के ऊपर काम नहीं कर सकता। चलिए अब जानते हैं कि स्कैफोल्डिंग का इंस्पेक्शन किस प्रकार किया जाता है और उसमें क्या-क्या पॉइंट्स जो है वो आपको चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि जो भी scaffold जहां पर बनाई है उसका ग्राउंड लेवल किस कंडीशंस का है वो आपको चेक करना है और इंश्योर करना है कि उसका जो ग्राउंड लेवल है वो सॉलिड फर्म होना चाहिए और प्रॉपरली लेवल कंडीशंस में होना चाहिए। फिर सेकंड आपको चेक करना है उसका सोल प्लेट, यानी कि इंस्पेक्शन के दौरान आपको देखना है कि उसका सोल प्लेट क्या है। सोल प्लेट का एक स्टैंडर्ड साइज आता है, वो होता है 300 बाय 300 बाय 6 एम एम, यानी कि उसका लेंथ जो है वो 300 एम एम का होता है, विड्थ जो है वो 300 एम एम का होता है और हाइट जो है वो 6 एम एम की होती है। तो ये जो है ये सोल प्लेट का स्टैंडर्ड साइज होता है, उस प्रकार आपको उसको चेक करना है। फिर आपको देखना है कि उसका जो बेस प्लेट है उसको आपको चेक करना है। उसमें भी आपको ये चेक करना है कि वो जो बेस प्लेट है वो डायरेक्ट ज़मीन पर नहीं होना चाहिए, वो सोल प्लेट के ऊपर होना चाहिए और उस बेस प्लेट का जो साइज़ है वो 150 बाय 150 बाय 6 एम एम का होना चाहिए, यानी कि उसकी जो लेंथ है वो 150 एम एम होना चाहिए, विड्थ जो है वो 150 होना चाहिए और उसकी जो हाइट है वो 6 एम एम होना चाहिए। फिर आपको चेक करना है कि उसका जो स्टैंडर्ड है वो अच्छी कंडीशंस में है कि नहीं है और वो जो स्टैंडर्ड्स है वो लेवल है कि नहीं है वो भी आपको चेक करना है। फिर आपको देखना है कि जो भी लेजर्स वहाँ पर लगाए गए हैं वो प्रॉपरली क्लैंप है कि नहीं है वो भी आपको देखना है। फिर आपको देखना है कि जो भी ट्रांसफॉर्म्स वहाँ पर यूज़ किए गए हैं वो जो ट्रांसफॉर्म्स है वो अच्छी कंडीशंस में है और वो प्रॉपरली जो है वो उसको टाइट किया गया है। फिर आपको देखना है कि जो भी कपलर्स वहाँ पर इस्तेमाल किए गए हैं वो कहीं पर लूज तो नहीं है, वो भी आपको देखना है और इंश्योर करना है कि वो जो सारे कपलर्स है वो टाइट किए गए हैं। फिर आपको देखना है कि जो भी प्लैंक्स वहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं वर्किंग प्लेटफॉर्म के लिए, यानी कि जिसे हम बोर्ड भी कहते हैं, तो वो अच्छी कंडीशंस में है और वो जो वर्किंग प्लेटफॉर्म है वो टोटली कवर किया गया है और वो जो प्लैंक्स है उनके बीच में ज़्यादा गैप नहीं होनी चाहिए ताकि उसमें से कोई भी जो टूल्स है वो नीचे गिर ना सके। फिर उसके बाद आपको इंस्पेक्ट करना है टो बोर्ड को, यानी कि उस वर्किंग प्लेटफॉर्म में टो बोर्ड अवेलेबल है क्या वो आपको इंश्योर करना है। और वो जो टो बोर्ड है उसका जो हाइट है वो 6 इंच होना चाहिए, यानी कि 150 एम एम उसका हाइट होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको देखना है कि जो भी गार्डरेल्स वहां पर लगाए गए हैं जो स्टैंडर्ड उसकी हाइट है वो मेंटेन की गई है। गार्डरेल को टॉप रेल भी कहते हैं और टॉप रेल की जो हाइट है वो होती है 950 एम एम से लेकर 1200 एम एम तक, तो वो जो हाइट है वो वहां पर मेंटेन है कि नहीं है वो आपको चेक करना है। फिर आपको इंस्पेक्ट करना है मिड रेल का, यानी कि जो मिड रेल है वो 450 से लेकर 600 एम एम तक उसकी हाइट मेंटेन की गई है कि नहीं है वो भी आपको उसमें चेक करना है। फिर उसके बाद आपको इंस्पेक्ट करना है लैडर का।
और आपको उसमें चेक करना है कि वो जो लैडर है वो 75 डिग्री में मेंटेन किया है कि नहीं किया, वो आपको चेक करना है। साथ ही में आपको देखना है कि उसका जो रेशो है वो फोर एस टू वन है कि नहीं है। फिर उसके बाद आपको ये भी ध्यान में रखना है कि लैडर का जहाँ पर लैंडिंग प्लेटफॉर्म है उससे उसकी जो हाइट है वो मिनिमम वन मीटर अप होना चाहिए और मिनिमम उसमें तीन रंग्स होना चाहिए, ताकि जब भी उसका इस्तेमाल आप करो तो ऊपर से जब कोई भी पर्सन नीचे आए या फिर नीचे से कोई भी पर्सन अगर ऊपर जाए तो वो इजीली उस लैडर का इस्तेमाल करे और वो सेफली उस प्लेटफॉर्म पर रीच हो सके। तो ये जो सारे पॉइंट्स जो है जो हमने यहाँ पर देखे हैं वो अगर अच्छे से इंस्टॉल किया गया है तभी वहाँ पर ग्रीन टैग लगेगा। और ये जो ग्रीन टैग है ये scaffolding इंस्पेक्टर के द्वारा ही दिया जाता है और वही एक ऑथराइज पर्सन है जो इस scaffolding को चेक करेगा और फिर उसके अनुसार वहाँ पर टैग पुटअप करेगा, यानी कि उसे स्टेटस ऑफ टैग कहते हैं। आपको और एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि scaffolding इंस्पेक्टर के अलावा कोई भी एम्प्लॉय उस scaffolding में टैग डालने के लिए ऑथराइज नहीं होता है। फिर उसके बाद का सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि जो भी scaffold है उसका हम सेफ वर्किंग लोड कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि scaffold का जब भी हमें सेफ वर्किंग लोड कैलकुलेट करना है तो उसका एक फार्मूला होता है। तो उसका फार्मूला कुछ इस प्रकार है, dead load plus four multiply by live load, यानी कि जो भी लाइव लोड है उसको आपको फोर से मल्टीप्लाई बाय करना है और फिर उसमें ऐड करना है डेड लोड। तो चलिए जानते हैं कि ये डेड लोड होता क्या है और ये लाइव लोड होता क्या है। अब डेड लोड में क्या होता है कि जो scaffold के जो कंपोनेंट्स है उसका जो वेट है प्लस जो वर्किंग प्लेटफॉर्म है उसका जो वेट है, इन दोनों का वेट जब ऐड किया जाता है तो उसे डेड लोड कहते हैं। और लाइव लोड किसे कहते हैं कि जो वर्कर्स है वहां पर काम कर रहा उसका वेट कितना है, फिर उस पर कौन सा मटेरियल रखा हुआ है और उसका वेट कितना है, और फिर उसके बाद वो scaffold के ऊपर जो भी टूल्स रहेंगे उसका भी आपको वेट पता होना चाहिए। जब ये तीनों चीज़ें आपको पता हो जाएगी तब आप लाइव लोड इजीली निकाल सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं एक scaffold का एग्जाम्पल और देखते हैं कि उसका सेफ वर्किंग लोड हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। मान लीजिए कि आपके सामने ये जो scaffold है इसका जो डेड लोड है वो है 200 केजी, यानी कि वो डेड लोड कैसे आया तो उसमें जो scaffold के कंपोनेंट्स है उसका उसमें वेट हो गया और वो जो वर्किंग प्लेटफॉर्म है उसका उसमें वेट हो गया। अब ये दोनों का वेट हमने कैलकुलेट किया और वो हो गया 200 केजी, यानी कि अपना डेड लोड कितना हो गया 200 केजी। अब कंसीडर करते हैं कि इसका लाइव लोड कितना है। मान लीजिए कि ये जो scaffold है इसके ऊपर दो वर्कर काम कर रहे हैं, एक वर्कर का जो वेट है वो है 70 केजी और दूसरे वर्कर का जो वेट है वो है 60 केजी और मटेरियल जो है वो है 2000 केजी और वहां पर जो टूल्स है वो है 200 केजी। अभी हमें पता चल गया कि हमारा डेड लोड क्या है और लाइव लोड क्या है। लाइव लोड जो है हमने कंसिडर किया इसमें कि दो वर्कर है, उसका जो है हमने वेट कैलकुलेट किया, फिर मटेरियल का वेट कैलकुलेट किया और फिर टूल्स का वेट कैलकुलेट किया। तो चलिए अब जो ये सारे वेट्स है ये हम फार्मूला में पुटअप करते हैं और देखते हैं कि ये scaffolding का सेफ वर्किंग लोड कितना आता है। तो सबसे पहले हमारा जो फार्मूला है वो है dead load plus four multiply by live load. तो यहाँ पर डेड लोड हमने कितना लिया है 200 केजी, तो 200 केजी plus bracket four multiply by live load आएगा। तो यहाँ पर लाइव लोड हमें कैसे कैलकुलेट करना है, तो सबसे पहले हमें ये जो वर्कर्स काम कर रहे हैं इनका हमें वेट लिखना पड़ेगा, यानी कि 70 K G plus 60 K G plus 200 K G plus 2000 K G, तो इसका जो टोटल आएगा वो आएगा 9520। तो 9520 जो है वो केजी में रहेगा, यानी कि वो जो scaffold है उसकी safe working load capacity 9520 KG है। चलिए अब इस केजी को हम टन में कन्वर्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि ये जो केजी है, जो 9520 केजी है, इसको हमें डिवाइड करना पड़ेगा 1000 से। जब हम इसको 1000 से डिवाइड करेंगे तो उसका रिजल्ट आएगा 9.52, यानी कि 9.52 टन्स उस scaffolding का सेफ वर्किंग लोड कैपेसिटी है। फिर उसके बाद का सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि scaffolding को कौन इरेक्ट कर सकता है। तो उसके लिए आपको सिंपली आंसर देना है कि सर्टिफाइड जो scaffold होते हैं वही ऑथराइज होते हैं scaffolding को इरेक्ट करने के लिए। फिर उसके बाद का सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि scaffolding के जो भी कंपोनेंट्स हैं जिसका इस्तेमाल scaffolding को इरेक्शन करने के लिए किया जाता है उसका इंस्पेक्शन कौन करता है। तो उसके लिए आपको सिंपली यह आंसर देना है कि फायर सेफ्टी के बारे में कि इसके ऊपर कौन से 10 क्वेश्चन है और उसका आंसर क्या है। तो सबसे पहले जानते हैं कि फायर क्या होता है। तो उसकी डेफिनेशन है, fire is a chemical reactions of fuel with required amount of heat, oxygen and during the reaction heat and light produces. Fire यानी कि एक ऐसा केमिकल रिएक्शंस होता है जिसमें फ्यूल हो गया, हीट हो गया और ऑक्सीजन हो गया, इन तीनों का एक केमिकल रिएक्शंस होता है और उस केमिकल रिएक्शन से हीट और लाइट जो है वो प्रोड्यूस होती है, उसे फायर कहते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि ये फायर के एलिमेंट्स क्या होते हैं। तो एलिमेंट्स ऑफ फायर में आता है सबसे पहले फ्यूल, फिर है ऑक्सीजन, फिर है हीट। लेकिन इसमें भी हमें एक बात समझना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि एक रूम है, उसके कॉर्नर में हमने क्या किया, एक जगह पर फ्यूल रख दिया, दूसरे कॉर्नर में है ऑक्सीजन और तीसरे कॉर्नर में है हीट। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये फायर के तो एलिमेंट्स है, अब ये एक कमरे में है तो फायर लग जाएगी, तो इसका आंसर आएगा नहीं। क्यों? क्योंकि ये अलग-अलग है। तो इसका मतलब ये है कि जब तक ये तीनों कंबाइन नहीं होंगे आपस में तब तक आग नहीं लगेगी, और ये कंबाइन होने के बाद जब तक उसमें एक केमिकल रिएक्शन, जैसे कि हमने डेफिनेशन में देखा था, वो जब तक नहीं होगा तब तक आग नहीं पकड़ेगी। तो इसमें चौथा पॉइंट जो है वो ऐड हो जाएगा, वो यानी कि चेन रिएक्शंस, यानी कि इन तीनों में जो रिएक्शंस होगी उसे चेन रिएक्शंस कहते हैं। वो जब तक नहीं होगी तब तक आग नहीं लगेगी। यानी कि उसके एलिमेंट्स ऑफ फायर में चार फैक्टर आएंगे, वो हो जाएगा फ्यूल, हीट, ऑक्सीजन और लास्ट में चेन रिएक्शन।
चलिए अब जानते हैं कि फायर ट्रायंगल क्या होता है। तो फायर ट्रायंगल में क्या होता है कि जैसे कि हमने इसके पहले देखा कि फायर के एलिमेंट्स क्या है, वो कौन से थे? वो तीन एलिमेंट्स थे, वो थे फ्यूल, ऑक्सीजन और हीट। अब ये जो फ्यूल, ऑक्सीजन और हीट है, इन तीनों को अगर कंबाइन किया जाए तो उसके बाद जो एक चेन रिएक्शंस फॉर्म होगी उसी को फायर ट्रायंगल कहते हैं। यानी कि फायर ट्रायंगल क्या हो जाएगा? Fuel plus oxygen plus heat plus chain reactions. ये जब चारों कंबाइन होंगे तभी फायर ऑकर होगी और फिर उस फायर को फायर ट्रायंगल कहेंगे। आपको एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि अब फायर ट्रायंगल को फायर टेट्राहेड्रन कहते हैं, क्योंकि पहले फायर ट्रायंगल में थ्री कंपोनेंट्स आते थे, वो थे ऑक्सीजन, हीट और फ्यूल। लेकिन अब जब से ये चौथा कंपोनेंट्स ऐड हुआ, यानी कि जो चेन रिएक्शन हमने इसमें देखा है, तो जब से ये ऐड हुआ है तब से इसका नाम फायर टेट्राहेड्रन हो गया है। यानी कि फायर ट्रायंगल में थ्री कंपोनेंट्स होते हैं और फायर टेट्राहेड्रन में फोर कंपोनेंट्स होते हैं। आपको और एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि ये जो फायर ट्रायंगल्स के एलिमेंट्स है, इसमें से अगर एक भी एलिमेंट्स वहाँ पर नहीं रहेगा तो ये फायर ऑकर नहीं होगी। एग्जाम्पल के तौर पर ये जो तीनों एलिमेंट्स है, जैसे कि फ्यूल, ऑक्सीजन और हीट, इसमें से एक भी एलिमेंट्स अगर आप निकाल दोगे तो उसकी चेन रिएक्शन फॉर्म नहीं होगी और वो फायर ऑकर नहीं होगा। फिर उसके बाद आपको क्वेश्चंस पूछा जा सकता है कि फायर के क्या क्लासिफिकेशन होते हैं, तो उसका आंसर आपको इस तरीके से देना है कि सर अगर हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की बात करें तो क्लासिफिकेशन ऑफ फायर जो है वो सिक्स कैटेगरी में है, यानी कि there are six classes of fire. उसमें आता है class A, class B, class C, class D, class E और क्लास एफ। तो चलिए जानते हैं इसे संक्षिप्त में। अब ये जो सिक्स क्लासेस ऑफ फायर है ये डिपेंड करता है कि टाइप्स ऑफ फ्यूल कौन सा यूज हो रहा है, इसके ऊपर इसकी कैटेगराइज की गई है। तो चलिए जानते हैं कि क्लास ए फायर में क्या आता है। तो क्लास ए फायर में आता है कंबस्टेबल मटेरियल, यानी कि जलने वाली चीज। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि वुड हो गया, पेपर हो गया, रबर हो गया, इसको अगर आग लगती है तो वो क्लास ए फायर है। चलिए अब देखते हैं कि क्लास बी फायर में क्या आता है। तो क्लास बी फायर में आता है फ्लैमेबल लिक्विड, यानी कि ऐसा लिक्विड जो ज्वलनशील हो। जैसे एग्जाम्पल है पेट्रोल, डीजल, पेंट, इसको अगर मान लो आग लगती है तो वो क्लास बी फायर में आती है। तो चलिए अब देखते हैं कि क्लास सी फायर क्या है। तो क्लास सी फायर में आता है फ्लैमेबल गैसेस, यानी कि जलने वाली गैसेस, यानी कि जो भी गैसेस जो जलती है वो क्लास सी फायर में आती है। जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं, हाइड्रोजन गैस जलती है, ब्यूटेन गैस जलती है, मीथेन गैस जलती है, इसको अगर मान लो आग लगती है तो वो क्लास सी फायर में आती है। चलिए अब जानते हैं कि क्लास डी फायर में क्या आता है। क्लास डी फायर में आता है कंबस्टेबल मेटल्स। अब जो भी मेटल है जिसको आग लग सकती है वो कैटेगरीज क्लास डी में आती है। जैसे कि आपको पता है कुछ केमिकल्स है जिसको आग लग सकती है, जैसे कि मैग्नीशियम, उस मेटल को अगर मान लो आग लगती है, एल्यूमिनियम को आग लगती है, पोटेशियम को आग लगती है, इसको अगर मान लो आग लगती है तो वो क्लास डी फायर में आती है।
अब देखते हैं कि क्लास ई फायर क्या है। तो क्लास ई फायर में आता है इलेक्ट्रिकल फायर्स, यानी कि जो भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है और उसमें अगर मान लो कि जो पावर है वो चालू कंडीशन में है, उस दौरान अगर आग लगती है तो वो क्लास ई फायर कैटेगरी में आती है। एग्जाम्पल लेते हैं इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट का, जैसे कि कंप्यूटर्स हो गया, जनरेटर्स हो गया, ये जो है ये इलेक्ट्रिकल पावर सप्लाई से चलते हैं। अगर मान लो वो पावर सप्लाई में कुछ करंट लीकेज हो जाता है जिसके द्वारा फायर क्रिएट होती है तो वो इस कैटेगरी में आता है। आपको ये ध्यान में रखना है कि इलेक्ट्रिकल पावर कंडीशंस में अगर मान लो इलेक्ट्रिकल एटम हम रिमूव ही कर दे तो उसका जो फायर क्लास है वो चेंज हो जाएगा। यानी कि जो कंप्यूटर है उसको हमने पावर सप्लाई दिया लेकिन वो पावर सप्लाई कट ऑफ कर दिया, बाद में उसे अगर मान लो आग लगती है तो उसका जो फायर का जो क्लास है वो चेंज हो जाएगा। तो ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। फिर देखते हैं कि क्लास एफ फायर क्या है। तो क्लास एफ फायर में आता है कुकिंग ऑयल्स। एग्जाम्पल के तौर पर हम लेते हैं कि किचन फायर। जब भी आपके किचन को अगर मान लो आग लगती है तो वो क्लास एफ फायर कैटेगरी में आती है। तो इस प्रकार हमने फायर के जो है वो सिक्स क्लासेस देखे हैं एज पर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड। अगर हम इंडियन स्टैंडर्ड की बात करते हैं तो वहाँ पर शुरू में फायर के जो है वो चार क्लासेस ही आते थे, वो यानी कि class A fire, class B fire, class C fire और क्लास डी फायर। और फिर बाद में उसमें और एक क्लास ऐड हो गया जो था क्लास एफ फायर। यानी कि अब हम इंडियन स्टैंडर्ड की बात करें तो इंडियन स्टैंडर्ड में टोटल पांच टाइप के फायर क्लासेस होते हैं। इलेक्ट्रिकल फायर जो है वो इंडियन स्टैंडर्ड में कंसिडर नहीं किया जाता। तो चलिए अब देखते हैं कि फायर एक्सटिंग्विशर के कितने टाइप्स होते हैं। खासतौर से अगर देखा जाए तो फायर एक्सटिंग्विशर के पांच मेन टाइप होते हैं। उसमें आता है water type fire extinguisher, second आता है foam type fire extinguisher, third आता है dry powder fire extinguisher, fourth आता है कार्बन डाइऑक्साइड फायर एक्सटिंग्विशर और फिफ्थ में आता है वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर। आपको ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि वाटर टाइप जो फायर एक्सटिंग्विशर है उसके भी डिफरेंट वर्जन्स आते हैं, यानी कि वाटर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर के भी डिफरेंट दो जो है वो डिफरेंट वर्जन है। वो है वाटर मिस्ट एक्सटिंग्विशर और दूसरा है वाटर स्प्रे एक्सटिंग्विशर। लेकिन ये जो दोनों है वो वाटर की ही फॉर्म है, इसलिए उसको एक ही कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। और एक फायर एक्सटिंग्विशर है जिसका नाम है ड्राई पाउडर, उसके भी डिफरेंट वर्जन है। एक है ड्राई पाउडर स्टैंडर्ड एक्सटिंग्विशर और दूसरा है ड्राई पाउडर स्पेशलिस्ट एक्सटिंग्विशर। अब ये दोनों जो डिफरेंट वर्जन है वो एक ही कैटेगरी में आते हैं, यानी कि ड्राई पाउडर में, इसलिए इसको एक ही कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि फायर एक्सटिंग्विशर के जो सब वर्जन है उसको अगर हम कंसिडर करते हैं तो total eight type of fire extinguisher हो जाते हैं। लेकिन अगर हम मेन फायर एक्सटिंग्विशर की बात करें तो उसके टोटल पांच टाइप है। आपको और एक बात ध्यान में रखनी है कि ऐसा कोई भी फायर एक्सटिंग्विशर नहीं है कि जो सभी क्लासेस ऑफ फायर पर चल सकेगा।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वाटर फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में आप क्या जानते हो, तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर तो वाटर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर जो है वो क्लास ए फायर के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। तो वाटर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर को हम कैसे पहचानेंगे? तो सबसे पहले जो है वो फायर एक्सटिंग्विशर के ऊपर वाटर लिखा हुआ रहेगा और दूसरी बात उसका जो लेबल कलर रहेगा वो रहेगा ब्राइट रेड। इसकी वजह से आप उसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो। वाटर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर जो है वो खास तौर से ऑर्गेनिक मटेरियल जैसे कि पेपर हो गया, वुड हो गया, इसके ऊपर इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो वाटर बेस्ड फायर एक्सटिंग्विशर का हमें कहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, आइए उसके बारे में जानते हैं। इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को अगर मान लो आग लगती है तो उसके ऊपर आपको वाटर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। किचन को अगर मान लो आग लगती है तो वहां पर भी आपको वाटर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। फ्लैमेबल गैस या फिर जो लिक्विड है उसके ऊपर अगर मान लो आग लगती है वहां पर भी आपको वाटर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। फिर उसके बाद आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में आप क्या जानते हो, तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर फोम टाइप जो फायर एक्सटिंग्विशर है वो ज़्यादातर यूज़ होता है क्लास बी फायर के ऊपर, लेकिन उसका इस्तेमाल क्लास ए फायर पर भी कर सकते हैं क्योंकि वो वाटर बेस है। Foam type of fire extinguisher को हम कैसे पहचानेंगे, तो उसका जो लेबलिंग कलर है वो रहता है क्रीम कलर का और उसके ऊपर फोम लिखा हुआ रहता है, तो हम उसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Foam type of fire extinguisher को खास तौर से जो ऑर्गेनिक मटेरियल है जैसे कि पेपर हो गया, कार्डबोर्ड हो गया, वुडन हो गया, इसके ऊपर हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो फ्लैमेबल लिक्विड है जैसे कि पेंट हो गया, पेट्रोल हो गया, उसके ऊपर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल कहाँ पर नहीं करना चाहिए, आइए उसके बारे में बात करते हैं। तो किचन टाइप की जो फायर होती है उसके ऊपर आपको फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को अगर मान लो आग लगती है तो उसके ऊपर भी आपको फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। और मान लो मेटल को अगर आग लगती है तो उसके ऊपर भी आपको फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ड्राई पाउडर जो एक्सटिंग्विशर है उसके बारे में आप क्या जानते हो, तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि sir dry powder fire extinguisher जो है वो क्लास ए, क्लास बी और क्लास सी फायर जो है उसके ऊपर हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए हम उसको एबीसी टाइप फायर एक्सटिंग्विशर कहते हैं। तो अब हम ड्राई पाउडर फायर एक्सटिंग्विशर को कैसे पहचानेंगे कि उसके ऊपर पाउडर जो वर्ड है वो लिखा हुआ रहता है और उसका जो लेबलिंग कलर है वो ब्लू कलर का रहता है, जिसकी वजह से हम उसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
ड्राई पाउडर फायर एक्सटिंग्विशर का जो इस्तेमाल है वो आप ऑर्गेनिक जो मटेरियल्स है जैसे कि पेपर है, कार्डबोर्ड है, वुड है, इसके ऊपर तो कर सकते हो, साथ ही साथ जो फ्लेमेबल लिक्विड है जैसे कि पेंट, पेट्रोल, इसके ऊपर भी कर सकते हो। और उसके साथ ही फ्लेमेबल जो गैसेस है जैसे कि एलपीजी गैस है, एसिटिलीन गैस है, उसके ऊपर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं कि ड्राई पाउडर फायर एक्सटिंग्विशर जो है वो कहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो जो कुकिंग ऑयल है उसके ऊपर अगर मान लो आग लगती है तो वहाँ पर आपको ड्राई पाउडर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। 1000 वोल्ट के ऊपर वाले जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है उसको अगर मान लो आग लगती है वहाँ पर भी आपको डीसीपी टाइप फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। फिर उसके बाद आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कार्बन डाइऑक्साइड फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में यानी कि CO2 fire extinguisher के बारे में आप क्या जानते हो। तो उसका आंसर आपको इस तरीके से देना है कि सर तो CO2 type जो फायर एक्सटिंग्विशर है वो खास तौर से जो इलेक्ट्रिकल टाइप की जो फायर होती है उसके ऊपर इसका इस्तेमाल किया जाता है। आपने देखा होगा कि जो कंप्यूटर सर्वर जो रूम होती है उसके बाहर ज़्यादातर हम CO2 type fire extinguisher रखते हैं। अब हम CO2 type fire extinguisher को कैसे पहचानेंगे? तो वो जो फायर एक्सटिंग्विशर है उसके ऊपर CO2 लिखा हुआ रहेगा और साथ ही में उसका जो लेबलिंग कलर है वो ब्लैक रहेगा, उसकी वजह से हम उसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं कि CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल कहाँ पर करना चाहिए। तो फ्लैमेबल जो लिक्विड है जैसे कि पेंट हो गया, पेट्रोल हो गया, इसको अगर आग लगती है तो आप CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल कर सकते हो। और दूसरा इलेक्ट्रिकल फायर, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को अगर मान लो आग लगती है तो वहां पर भी आप CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए अब बात करते हैं कि CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल कहाँ पर नहीं करना चाहिए। खास तौर से जो किचन फायर होती है उसके ऊपर आपको CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल नहीं करना है। कंबस्टेबल मटेरियल जैसे कि पेपर हो गया, वुड हो गया या फिर टेक्सटाइल हो गया, उसके ऊपर आपको CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल नहीं करना है। फ्लैमेबल जो मेटल है जैसे कि मैग्नीशियम हो गया, पोटेशियम हो गया, उसको अगर मान लो आग लगती है तो वहां पर भी आपको CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल नहीं करना है। फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में आप क्या जानते हो। तो उसका आंसर आपको इस तरीके से देना है कि sir wet chemical fire extinguisher को क्लास एफ फायर के लिए डिजाइन किया गया है जिसमें कुकिंग ऑयल्स और फैट्स इन्वॉल्व होते हैं। उसको अगर मान लो आग लगती है तब वहां पर वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब ये वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर है उसको हम पहचानेंगे कैसे? तो उस फायर एक्सटिंग्विशर के ऊपर वेट केमिकल लिखा हुआ रहेगा और साथ ही में उसका जो लेबलिंग कलर है वो येलो रहेगा, उसकी वजह से हम उसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
अब इस वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है? जैसे कि कुकिंग ऑयल और फैट को आग लगती है तो उसके ऊपर हमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए अब देखते हैं कि वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल हमें कहाँ पर नहीं करना चाहिए। जैसे कि फ्लैमेबल लिक्विड और फ्लैमेबल गैस जो फायर होती है उसके ऊपर हमें वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट के ऊपर अगर मान लो आग लगती है तो वहाँ पर भी हमें वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। और साथ ही में जो फ्लैमेबल मेटल्स है उसके ऊपर भी हमें वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं करना है। चलिए अब जानते हैं Excavation सेफ्टी के बारे में कि इसके ऊपर आपको कौन से ऐसे 10 क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और उसका आपने किस तरीके से आंसर देना चाहिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि व्हाट इज Excavation. दोस्तों, जब भी आप किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी के लिए इंटरव्यू के लिए जाते हो तो वहाँ पर अगर Excavation एक्टिविटी होती है तो ये सवाल आपको ज़रूर पूछा जाता है। तो इसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर Excavation एक मैनमेड कट है जिसमें ट्रेंच फॉर्म होता है या फिर जो अर्थ सरफेस है उसमें डिप्रेशन होता है। जब भी आप अर्थ को रिमूव करते हो, वो चाहे मैनुअली करो या फिर किसी भी मशीनरीज का इस्तेमाल करके वो आप अर्थ रिमूवल कर सकते हो। मैनुअल Excavation यानी कि आदमी के जरिए वो अर्थ रिमूवल करना, और मैकेनिकल Excavation यानी कि किसी भी मशीनरीज का इस्तेमाल करके अर्थ रिमूवल करना। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि एक्सकेवेटर हो, जेसीबी हो, इसका इस्तेमाल अगर आप अर्थ रिमूवल के लिए करते हो तो वो मैकेनिकल Excavation में आता है। चलिए अब बात करते हैं कि Excavation एक्टिविटी के वक्त आपको कौन से हजार्ड का सामना करना पड़ेगा। तो सबसे पहले है अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़, यानी कि जब भी आप Excavation कर रहे हो तो जो अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है वो एक खतरा है। फिर उसके बाद है Excavation केविन, यानी कि जो Excavation वॉल है वो कोलैप्स होने के चांसेस है, तो वो भी एक खतरा है। फिर उसके बाद है प्रेजेंस ऑफ टॉक्सिक गैसेस, यानी कि जब भी आप Excavation कर रहे हो तो वहाँ पर Excavation के दौरान नीचे में टॉक्सिक गैसेस होने की संभावना बढ़ जाती है, तो वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है fall of persons, fall of material, fall of tools, ये जो सारी चीज़ें हैं वो Excavation पीट में गिरने का खतरा है, तो ये भी एक हजार्ड है। फिर है फॉलिंग ऑफ रिमूव सॉइल, यानी कि जब भी आप Excavation करते हो और Excavation के बाद जो भी सॉइल है वो आप क्या करते हो कि Excavation के एज पर रखते हो, तो वो Excavation के एज पर जो सॉइल रखी हुई है, जो रिमूव सॉइल है, तो वो भी Excavation पीट में गिरने का खतरा है, तो वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है water accumulation in the Excavation, यानी कि मान लो कि पानी का सीजन है और उस दौरान आपने Excavation कर लिया तो वो जो पानी है उस Excavation पीट में अकुमुलेट हो जाएगा, यानी कि जमा हो जाएगा, तो वो भी एक हजार्ड है। उसके बाद है नियर बाय स्ट्रक्चर्स, यानी कि Excavation आप ऐसी जगह पर कर रहे हो कि वहाँ पर नियर बाय स्ट्रक्चर्स है, तो उस Excavation की वजह से वो जो नियर बाय स्ट्रक्चर्स है वो उसमें गिरने का खतरा बढ़ जाता है और उसका इम्पैक्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, तो वो भी एक हजार्ड है।
फिर उसके बाद है इम्प्रॉपर एक्सेस एंड इग्रेस। जब भी आप Excavation करते हो तो उसके साथ में आपको एक्सेस और इग्रेस का सामना करना पड़ता है, तो वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है फ्लूडिंग, यानी कि बाढ़ आ जाना, वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है कन्फाइन स्पेस, यानी कि जब भी आप Excavation कर रहे हो और Excavation के दौरान उसकी जो विड्थ है और जो लेंथ है वो अगर मान लो ज़्यादा है, यानी कि 1.2 मीटर से ज़्यादा है, तो वो कन्फाइन स्पेस में आएगा, तो वो भी एक हजार्ड है। उसके बाद है ओवरहेड लाइंस, यानी कि मान लो कि जब भी आप मैकेनिकल Excavation कर रहे हो और उसके लिए आप एक्सकेवेटर का इस्तेमाल करते हो तो उसकी जो हाइट है वो कहीं ज़्यादा हो जाती है, और अगर उसी जगह पर कोई ओवरहेड पावर लाइंस अगर ऊपर से गई हो तो वो जो एक्सकेवेटर का जो बकेट है या फिर जो उसका बूम है वो उस पावर लाइंस को टच हो सकता है। अगर वो उसको टच हो गया तो इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है, तो वो भी एक हजार्ड है, यानी कि ओवरहेड पावर लाइंस जो है वो एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है फॉलिंग ऑफ व्हीकल्स, यानी कि जब भी आप Excavation कर रहे हो तो उसके नज़दीक जो भी व्हीकल जा रही है तो वो व्हीकल उस Excavation पीट में गिरने का खतरा होता है, तो ये भी एक हजार्ड है। उसके बाद है सरफेस और ग्राउंड वाटर, यानी कि Excavation के दौरान अगर आपको उस सॉइल कंडीशन के बारे में यानी कि उस सरफेस के बारे में अगर पता ना हो या फिर अंडरग्राउंड वाटर हो तो वो भी एक खतरा है। चलिए अब बात करते हैं कि Excavation के दौरान आपको कौन से प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको जो अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है उसको स्कैनिंग करना है, तो ये सबसे पहले आपको प्रिकॉशंस लेनी है। फिर उसके बाद आपको ट्रायल पीट बनाना है, यानी कि आपको स्कैनिंग करके पता चल गया कि यहाँ पर जो है लाइव केबल है या फिर लाइव फैसिलिटी है, तो उसके बाद आपको ट्रायल पीट बनाना है उस, और वो जो ट्रायल पीट है वो आपको मैन्युअली करना है। फिर उसके बाद है कि आपके पास उस एरिया की जो है वो रिलेवेंट ड्राइंग आपके पास होनी चाहिए, और जैसे ही आपको पता चलेगा कि यहाँ पर अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है तो उसके साथ आपको मार्किंग भी करना है। फिर उसके बाद है जो Excavation सॉइल है वो जो है वो पीट में गिरने का खतरा होता है, तो उसके लिए आपको स्लोपिंग और बेंचिंग करना बहुत ही ज़रूरी होता है। फिर उसके बाद जो Excavation वॉल है उसको गिरने से बचाने के लिए आपको शोरिंग और बेंचिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, और वो डिपेंड करता है कि टाइप ऑफ सॉइल कौन सी है। अगर टाइप ऑफ सॉइल जो है वो ज़्यादा लूज है तो उसके लिए आपको शोरिंग और शील्डिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। जहाँ पर भी आपको Excavation करना है वहाँ पर आपको रेगुलर गैस टेस्टिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। फिर उसके बाद जैसे ही आपका Excavation हो गया तो वहाँ पर हार्ड बैरिकेशन करना है और उसके साथ में जो सेफ्टी साइन बोर्ड है वो लगाने हैं। फिर उसके बाद है कि जहाँ पर भी आपने Excavation किया है और उसके नियर बाय कोई रोड है तो आपको जो है वो अल्टरनेट एक्सेस देना बहुत ही ज़रूरी है।
फिर उसके बाद है कि मान लो कि पानी का सीज़न है तो आपको उस Excavation के इर्द गिर्द में एक बंडल वॉल जो है वो क्रिएट करनी है ताकि आउटसाइड का जो पानी है वो उस Excavation में जाने ना पाए। और इनकेस अगर मान लो कि Excavation पीट में पानी अगर जाता है तो आपके पास उसके लिए डीवाटरिंग पंप होना ज़रूरी है ताकि वो जो पानी है तो आप इजीली डीवाटरिंग पंप का इस्तेमाल करके बाहर निकाल सको। फिर उसके बाद आपको जो Excavation है वो अगर मान लो कि 1.2 मीटर से अगर ज़्यादा गहरा हो जाता है तो वो कन्फाइंड स्पेस में आ जाता है। तो उसके लिए आपको कन्फाइंड स्पेस के जो भी प्रिकॉशंस है तो वो लेने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। फिर आपको जो Excavation पीट है उसके लिए आपको सेफ एक्सेस और इग्रेस प्रोवाइड करना है। फिर उसके बाद है कि जो भी आपने एक्सकैवेटेड सॉइल जो Excavation एज पर रखी हुई है या फिर जो भी मटेरियल आपने Excavation एज पर रखा है उसको आपको रिमूव कराना है। Excavation के दौरान आपको ये ध्यान में रखना है कि वहाँ के जो इर्द गिर्द है वहाँ पर व्हीकल मूवमेंट नहीं होनी चाहिए या फिर उसको आपको अवॉइड कराना है। Different types of soil. Soil के टोटल तीन टाइप है, type A, type B and type C. अब देखते हैं कि टाइप ए में क्या आता है। टाइप ए यानी कि ऐसी कौन सी सॉइल होती है, तो टाइप ए में जो है वो है कोएजिव या फिर जो कॉम्पैक्टेड सॉइल है उसकी कॉम्प्रेसिव जो स्ट्रेंथ है वो होती है 1.5 टन पर स्क्वायर फीट। इसका मतलब ये है कि वो जो सॉइल है उसमें अगर मान लो आपने कोई प्रोटेक्शन नहीं लगाया तब भी वो कुछ देर तक जो है, कुछ पीरियड ऑफ टाइम तक जो है उसकी जो स्ट्रेंथ है वो बरकरार रहेगी या फिर उसको माइनर प्रोटेक्शन करने की ज़रूरत होगी। जब आपको पता चल गया कि इस सॉइल की कंडीशंस क्या है उसके अनुसार आपको उसका स्लोपिंग मेंटेन करना है। टाइप ए सॉइल में आपको 53 डिग्री एंगल का स्लोप मेंटेन करना है। तो आइए देखते हैं कि इस टाइप के सॉइल में आपको प्रिकॉशंस क्या लेने हैं। तो इस टाइप के सॉइल में आपको माइनर जो है वो बेंचिंग करना ज़रूरी है। आइए देखते हैं कि टाइप बी क्या है। टाइप बी जो सॉइल है वो लेस स्टेबल है compare to type A soil से, और टाइप बी की जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ है वो लेस देन है 1.5 टन पर स्क्वायर फीट, लेकिन ज़्यादा है 0.5 टन पर स्क्वायर फीट से, यानी कि उसकी जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ है वो बिटवीन में होती है किसके 0.5 टन पर स्क्वायर फीट से लेकर 1.5 टन पर स्क्वायर फीट तक। जब आपको पता चल गया कि ये जो है वो टाइप बी सॉइल है तो उसमें आपको स्लोपिंग करने की ज़रूरत है और उस स्लोपिंग में आपको जो है वो 54 डिग्री एंगल मेंटेन करना ज़रूरी है। तो टाइप बी सॉइल में आपको क्या प्रिकॉशंस लेनी है, तो आपको ये प्रिकॉशंस लेनी है कि आपको वहाँ पर बेंचिंग करना है, साथ ही साथ आपको स्लोपिंग भी करना है। जैसे कि हमने देखा कि स्लोपिंग के लिए 45 डिग्री एंगल मेंटेन करना है। हो सकता है कि आपको बेंचिंग और स्लोपिंग जो है वो दोनों साथ में ही करना पड़े।
चलिए अब देखते हैं कि टाइप सी सॉइल क्या है। टाइप सी सॉइल जो है वो अनस्टेबल टाइप सॉइल है। उसकी जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ होती है वो 0.5 टन पर स्क्वायर फीट से कम होती है। मतलब ये जो सॉइल है वो विदाउट प्रोटेक्शन के खड़ी नहीं रह सकती, उसके लिए आपको प्रोटेक्शन देना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस टाइप ऑफ सॉइल के लिए जब आप स्लोपिंग करते हो तो आपको 34 डिग्री एंगल मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए आपको क्या प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे? शोरिंग भी करना पड़ेगा, बेंचिंग भी करना पड़ेगा, या फिर स्लोपिंग भी करना पड़ेगा, या फिर इसके कॉम्बिनेशंस में आपको तीनों भी करने पड़ेंगे। कभी-कभी टाइप सी सॉइल में आपको शीट पाइलिंग करने की भी ज़रूरत होती है। और लास्ट में आता है स्टेबल रॉक। अगर आपको पता चल गया कि जो सॉइल है वो स्टेबल रॉक है, तब आपको उसका स्लोपिंग करने के लिए 90 डिग्री एंगल मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। स्लोप एंगल कैलकुलेशंस, यानी कि जब भी आप एक्सकैवेशंस करते हो तो उस दौरान जो स्लोप एंगल है उसको हम किस प्रकार कैलकुलेट कर सकते हैं वो जानने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि सॉइल के कितने टाइप्स होते हैं। सॉइल के टोटल तीन टाइप हैं, type A, type B and type C. फिर उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि उसकी जो हाइट है उसके अनुसार उसका डेप्थ रेशियो क्या है, यानी कि स्टेबल रॉक में वो जो है वो वर्टिकल होता है, टाइप ए सॉइल में उसका जो डेप्थ रेशियो होता है वो होता है three by four into one, और टाइप बी सॉइल में उसका डेप्थ रेशियो होता है वन इंस टू वन, और फिर उसके बाद टाइप सी सॉइल में उसका डेप्थ रेशियो होता है one and half is to one. और फिर उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि उसका स्लोप एंगल क्या है। तो स्टेबल रॉक उसका जो स्लोप एंगल होता है वो है 90 डिग्री, और टाइप ए सॉइल में उसका जो स्लोप एंगल है वो है 53 डिग्री, और टाइप बी सॉइल में उसका जो स्लोप एंगल है वो है 45 डिग्री, और टाइप सी सॉइल में उसका जो स्लोप एंगल है वो है 34 डिग्री। तो ये जो सारी बातें हैं ये आपको पता होना चाहिए जब भी आपको कैलकुलेट करना है उसका स्लोप एंगल। तो चलिए अब देखते हैं कि ये जो स्लोप एंगल कैलकुलेशंस है इसका फार्मूला क्या होता है और उसको हम किस प्रकार कैलकुलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस फार्मूला के आधार के ऊपर हमें इसका ओपनिंग विड्थ जो है वो कैलकुलेट करना है, यानी कि जो उसके दो साइड है जहां पर आप एक्सकैवेशंस कर रहे हो उसकी विड्थ कितनी है वो आपको कैलकुलेट करना है। तो उसकी जो ओपनिंग विड्थ है उसका फार्मूला है depth multiply by two multiply by type slope ratio plus width of original excavation. तो ये जो सारी इंफॉर्मेशन है वो आपको पता होना चाहिए और इसी इंफॉर्मेशन के आधार पर आपको वो जो सॉइल है उसका स्लोप एंगल कैलकुलेट करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक बात ध्यान में रखनी है कि जहाँ पर भी Excavation होता है तो सबसे पहले आपको वो जो Excavation है उसकी डेप्थ कितनी है वो आपको पता होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि जो भी Excavation है उसकी विड्थ कितनी है वो भी आपको पता होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि जो सॉइल है जिसका आप Excavation कर रहे हो वो कौन से टाइप की सॉइल है और उसका स्लोप रेशो क्या है वो आपको पता होना चाहिए।
तो चलिए देखते हैं एक एग्जाम्पल ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। मानते हैं कि हमें एक सिंपल ट्रेंच करना है जो छः फीट गहरा है, यानी कि उसकी गहराई जो है वो हमें छः फीट करनी है और उसकी जो वाइड है यानी कि उसकी जो विड्थ है वो है टू फीट। तो इस इंफॉर्मेशन के थ्रू हमें कैलकुलेट करना है कि इसकी टॉप लेवल की विड्थ कितनी होगी, यानी कि टॉप लेवल में ये कितना वाइड होगा, उसकी चौड़ाई कितनी होगी, यानी कि उसका स्लोप एंगल कितना होगा, ये हमें कैलकुलेट करना है। अब हम क्या करते हैं कि ये जो ट्रेंच जहाँ पर हम बना रहे हैं इसका एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास जो सॉइल है जहाँ पर हम Excavation कर रहे हैं वो टाइप ए सॉइल है। तो टाइप ए सॉइल के आधार के ऊपर हम इस एग्जाम्पल को हम सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि हमें स्लोप एंगल कितना मिलता है, यानी कि उसकी टॉप लेवल की जो विड्थ है वो कितनी रहेगी, वो हम कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए अब हम इसको फार्मूले में पुटअप करते हैं। तो इसकी डेप्थ जो है वो कितनी है, six feet multiply by two multiply by type slope ratio. इसके पहले हमने देखा था कि टाइप ए सॉइल अगर होती है तो उसका स्लोप रेशो जो है वो कितना है, three by four into one. तो उसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा zero point seven five plus width of original excavation. तो इसकी विड्थ कितनी है वो है टू फीट। तो इसका रिजल्ट हमें मिलेगा इलेवन फीट, यानी कि Excavation का जो टॉप है उसकी चौड़ाई जो है वो इलेवन फीट होनी चाहिए। चलिए अब देखते हैं कि टाइप बी सॉइल में इसको हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसे फार्मूला में पुटअप करते हैं तो सबसे पहले आएगा इसकी डेप्थ है वो है six feet multiply by two multiply by slope ratio. तो टाइप बी का स्लोप रेशो है वो है वन इज टू वन, तो वन इज टू वन यानी कि क्या हो जाएगा वन प्लस टू फीट। तो इसका रिजल्ट आएगा फोर्टीन फीट, यानी कि जो टॉप है उसकी जो चौड़ाई है वो कितनी होनी चाहिए, फोर्टीन फीट। चलिए अब देखते हैं कि टाइप सी जो सॉइल है उसमें अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमें क्या रिजल्ट मिलेगा। Six feet multiply by two multiply by type slope ratio. तो ये कौन से टाइप की सॉइल है, ये है टाइप सी सॉइल। तो टाइप सी सॉइल में इसका स्लोप रेशो कितना है, वो है one and half is to one. तो उसका जो रिजल्ट है वो आता है one point five plus two feet. तो इसका रिजल्ट हमें मिलेगा वो मिलेगा ट्वेंटी फीट, यानी कि ट्वेंटी फीट जो है वो उसकी टॉप लेवल की चौड़ाई है और वो हमें मेंटेन करना होता है। फिर उसके बाद का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि ट्रेंच यानी कि क्या होता है। तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर ट्रेंच यानी कि एक नैरो Excavation होता है, उसमें डेप्थ जो है वो ज़्यादा होती है विड्थ के मुकाबले। फिर उसके बाद का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि व्हाट इज शोरिंग। तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर शोरिंग यानी कि ऐसा स्ट्रक्चर जो सपोर्ट करता है Excavation के साइड्स को, जिसके कारण वो Excavation को केविन होने से बचाता है।
फिर उसके बाद का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि अगर कहीं पर लॉन्ग Excavation है और वहाँ पर दो एडजेसेंट जो एक्सेस है उन दोनों में कितना मैक्सिमम डिस्टेंस होना चाहिए। तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर अगर Excavation लॉन्ग है तो वहाँ पर हर एक 25 फीट पर एक लैडर होना चाहिए, अगर उस Excavation में एम्प्लॉय काम कर रहे हैं तो। और अगर ओपन Excavation हो और उस Excavation की जो डेप्थ है वो 1.2 मीटर से कम है, फिर हर 30 मीटर्स के पेरीमीटर में एक लैडर यानी कि एक्सेस होना चाहिए। और अगर Excavation 1.2 मीटर डेप्थ से ज़्यादा है तो हर एक 7.5 मीटर के पेरीमीटर में एक एक्सेस, एक लैडर होना चाहिए। और फिर उसके बाद आपको सवाल पूछा जा सकता है कि what is the difference between excavation and trench, यानी कि Excavation और ट्रेंच में क्या डिफरेंस है वो आपको बताना होता है। तो उसके लिए आपको ये आंसर देना है कि सर Excavation एक मैनमेड कट है जिसमें ट्रेंच फॉर्म होता है या फिर जो अर्थ सरफेस है उसमें डिप्रेशन होता है। जब भी आप अर्थ को रिमूव करते हो, वो चाहे मैनुअली करो या फिर किसी भी मशीनरीज का इस्तेमाल करके वो आप अर्थ रिमूवल कर सकते हो। मैनुअल Excavation यानी कि आदमी के जरिए वो अर्थ रिमूवल करना, और मैकेनिकल Excavation यानी कि किसी भी मशीनरीज का इस्तेमाल करके अर्थ रिमूवल करना। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि एक्सकेवेटर हो, जेसीबी हो, इसका इस्तेमाल अगर आप अर्थ रिमूवल के लिए करते हो तो वो मैकेनिकल Excavation में आता है। ट्रेंच यानी कि एक नैरो Excavation होता है, उसमें डेप्थ जो है वो ज़्यादा होती है विड्थ के मुकाबले। चलिए अब जानते हैं PPE और रेस्क्यू के बारे में कि इसके ऊपर कौन से 10 क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं और उसका आपने किस तरीके से आंसर देना चाहिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है हेड प्रोटेक्शंस। हेड प्रोटेक्शंस ये हमें कब इस्तेमाल करना पड़ता है कि जब कोई मटेरियल्स ऊपर से नीचे गिर रहा हो या फिर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो स्विंगिंग होता हो, उस कंडीशंस में हमें हेड प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई फॉलिंग मटेरियल से हमें बचना हो तो हमें हेड प्रोटेक्शंस लगाना बहुत ही ज़रूरी है। हेड प्रोटेक्शन इस प्रकार डिज़ाइन किया जाता है ताकि वो जो स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है उसके साथ अगर वो टकरा भी जाए तो आपको उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होगा। जैसे कि हम हेड प्रोटेक्शन यूज़ करते हैं कैप्स या फिर हेयर नेट्स, वो कब, जब भी आप मशीनरीज के ऊपर काम करते हो तो वहाँ पर इंटेंगलमेंट होने का खतरा होता है, तो उस खतरे से बचने के लिए हमें हेड प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का यूज़ करना पड़ता है। एग्जाम्पल के तौर पर कैप्स और हेयर नेट्स जो हमें मशीन में इंटेंगलमेंट होने से बचा सके। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं हेड प्रोटेक्शन के। तो सबसे पहले है helmets, hard hats, bum caps, guards, accessories, ये हेड प्रोटेक्शन के एग्जाम्पल है।
अब एग्जाम्पल देखते हैं कि ऐसे कौन सी एक्टिविटी है कि जहां पर हमें हेड प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले है कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग रिपेयर एक्टिविटी, या फिर कोई टनल में काम करना, या फिर Excavation में काम करना। दूसरा एग्जाम्पल है जब भी आप मोटरसाइकिल को ड्राइविंग करते हो तब आपको हेड प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी होता है।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
हैंड प्रोटेक्शंस, आपको बताया जब भी आप साइड पर कोई काम करते रहते हो तब आपका हार्म, हैंड्स और फिंगर्स इनको ज़्यादातर इंजुरीज होती रहती है। तो इस इंजुरीज को हमें अवॉइड करना हो तो हमें हैंड प्रोटेक्शन करने की बहुत ही ज़रूरत होती है। तो हैंड प्रोटेक्शन हमें कब इस्तेमाल करना पड़ता है? जब अगर मान लो हीट से बचना हो, कोल्ड से बचना हो, या फिर कोई वाइब्रेशन का काम हो उससे बचना हो, या फिर जहाँ पर जलने का खतरा हो उससे बचना हो, या फिर कोई शार्प ऑब्जेक्ट हो जिससे हमें कट हो सकता है, या फिर कोई बैक्टीरियोलॉजिकल रिस्क हो, या फिर कोई केमिकल कंटेमिनेशंस हो। इस एक्टिविटी के वक्त आपको हैंड प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का यूज़ करना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं हैंड प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के। वर्क ग्लोव्स एंड गाउटलेस, जैसे कि आप कंस्ट्रक्शन साइट पे आप काम करते हो तब आपको रबर हैंड ग्लोव्स होते हैं, कॉटन हैंड ग्लोव्स होते हैं, हेवी ग्लोव्स होते हैं, लाइट ड्यूटी ग्लोव्स होते हैं, फिर वेल्डिंग के जो लेदर ग्लोव्स होते हैं, ये सारे हैंड प्रोटेक्शन में आते हैं। अब चलिए देखते हैं कि ऐसी कौन सी एक्टिविटी है कि जिसमें आपको हैंड प्रोटेक्शन इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है। तो constructions and outdoor work activity, उसमें आपको हैंड प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है। जब भी आप कोई वाइब्रेटिंग अपरेटस यूज़ करते हो तब आपको हैंड प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है। जब आप कोई तो हॉट वर्क या फिर कोल्ड वर्क एनवायरनमेंट में काम करते हो तब आपको हैंड प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है। जब आप कोई केमिकल्स या फिर हजार्डस एलिमेंट्स में काम करते हो उस वक्त आपको हैंड प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है। जब भी आप मैनुअल हैंडलिंग करते हो या फिर शार्प ऑब्जेक्ट है उसके साथ जब आप काम करते हो तब आपको हैंड प्रोटेक्शन पहनने की ज़रूरत है।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
आई एंड फेस प्रोटेक्शंस, क्या आपको पता है कि लगभग एक दिन में 600 से भी ज़्यादा वर्कर्स जो है पूरी दुनिया में आई इंजुरी से सफ़र होते हैं। ऐसी इंजुरीज को हम अवॉइड कर सकते हैं सिंपली अगर हम प्रॉपर आई और फेस प्रोटेक्शन पहने तो। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं safety glasses and goggles, eye and face shields, eye wear accessories, over spaces, visors. तो चलिए देखते हैं कि आपको ये आई और फेस प्रोटेक्शन इक्विपमेंट कब इस्तेमाल करने हैं। जब भी आप कोई अंडर प्रेशर गैस या फिर वेपर के साथ काम कर रहे होते हो तब आपको आई और फेस प्रोटेक्शन लगाने की ज़रूरत होती है। जब भी आप कोई वेल्डिंग ऑपरेशंस करते हो तब आपको आई और फेस प्रोटेक्शन पहनने की ज़रूरत होती है। जब भी आप कोई हजार्डस सब्सटेंस हैंडलिंग करते हो तब भी आपको आई और फेस प्रोटेक्शन पहनने की ज़रूरत होती है।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
रेस्पिरेटरी प्रोटेक्शन। रेस्पिरेटरी प्रोटेक्शन जो है वो हमारा ब्रॉड ग्रुप ऑफ पीपीज है, जैसे कि वो ब्रीथिंग अपरेटस में इस्तेमाल किया जाता है, फुल फेस और हाफ मास्क रेस्पिरेटरी भी हो सकता है, पावर रेस्पिरेटरी हो सकता है, प्रोटेक्टिव हुड्स हो सकता है, डिस्पोजल फेस मास्क हो सकता है, डिटेक्टर्स हो सकते हैं, मॉनिटर हो सकते हैं, एक्सेट्रा। जब हमें इस टाइप की पीपीज यूज़ करनी होती है तब हमें एडुकेट ट्रेनिंग उसके प्रति होना चाहिए ताकि हम समझ सके कि इस पीपीज का इस्तेमाल कैसे किया जाए। रेस्पिरेटरी प्रोटेक्शंस का इस्तेमाल कब होता है कि जब लार्ज अमाउंट में कोई गैसेस लीकेज हो या फिर पाउडर्स हो, डस्ट या फिर वेपर्स निकली हो, उस टाइम हमें रेस्पिरेटरी प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करना पड़ता है।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
हियरिंग प्रोटेक्शन, जब आपकी वर्क इन्वायरमेंट में बहुत ही ज़्यादा साउंड हो रहा है, वहाँ पर हाई नॉइज़ लेवल है, उस वक्त आपको हियरिंग प्रोटेक्शन इक्विपमेंट पहनने की बहुत ही ज़रूरत है। एक ऐसा इन्वायरमेंट है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा नॉइज़ हो रहा है, फिर आपने वहाँ पर अगर हियरिंग प्रोटेक्शन पहन लिया, इसका मतलब ये नहीं कि आप कंटिन्यू काम कर सकोगे। आपको आपके हाइजीन और कंफर्ट जोन को भी मेंटेन करते रहना है। आपको देखना है कि जो एम्प्लॉय वहाँ पर काम कर रहा है उस अकॉर्डिंगली अगर नॉइज़ लेवल ज़्यादा है उसके तहत आपको राइट पीपीई सेलेक्ट करनी है, जैसे कि एयर प्लग हो, नॉइज़ मीटर हो या फिर एयर मफ हो। चलिए कुछ एग्जांपल लेते हैं हियरिंग प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का। तो आप उसमें देख सकते हैं कि ear plugs and defenders, noise meters, communication sets, acoustic foam, ये सारे एग्जाम्पल है हियरिंग प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
Foot protection. Foot protection equipment को इस प्रकार डिज़ाइन किया जाता है ताकि वो आपके फुट को और आपके लेग्स को वेरियस टाइप ऑफ हजार्ड जो है उससे बचा सके। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, क्रशिंग हो सकता है वहाँ पर, पियर्सिंग हो सकता है, या फिर स्लिपरी पोर्शन है, स्लीपिंग है, कटिंग है, केमिकल्स है या फिर इलेक्ट्रिसिटी हजार्ड है, उस वक्त आपको फुट प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी है। जब भी आप कोई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो या फिर कोई वर्क या फिर कोई कोल्ड या फिर हॉट वर्क इन्वायरमेंट में आपको काम करना हो, या फिर जब आप काम कर रहे हो तो आपको केमिकल्स को हैंडल करना हो, या फिर कोई भी हेवी ऑब्जेक्ट जो है वो आपको मैनुअली हैंडल करना हो, उस वक्त आपको फुट प्रोटेक्शन पहनने की बहुत ही ज़रूरत है। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं फुट प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का, जैसे कि safety boots and shoes, antistatic and conductive footwear.
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
बॉडी प्रोटेक्शन, खास तौर से हमें बॉडी प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का इस्तेमाल कब करना पड़ता है कि जब मान लो वेदर कंडीशंस अच्छी नहीं है और आपको आउटडोर काम करना पड़ता है, जैसे कि विजिबिलिटी कम है, तब आपको हाई विजिबिलिटी जैकेट पहनना पड़ता है। और ख़ास तौर से हाई विजिबिलिटी जो जैकेट है यूज़र ने पहनना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी मिक्स व्हीकल है, जैसे कि बाइक्स, मोटर्स, कार्स, बसेस, ये बहुत सारी व्हीकल्स है और पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक, तो वहाँ पर इजीली विजिबल हो सके इसलिए आपको हाई विजिबिलिटी जैकेट पहनना बहुत ही ज़रूरी है। जहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम टेम्परेचर है वहाँ पर भी आपको बॉडी प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी है। जब आप कोई भी काम कर रहे हो जिसमें इंटेंगलमेंट होने का खतरा है या फिर ड्रोनिंग होने का खतरा है या फिर कोई केमिकल कंटेमिनेशन हो सकता है, उस वक्त आपको बॉडी प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं बॉडी प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का, जैसे कि लाइफ जैकेट्स है, क्लोथिंग है कुछ स्पेसिफिक वेदर कंडीशंस के लिए, हाई विजिबिलिटी क्लोथिंग है, हार्नेसेस है।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
Height and access protection, height और एक्सेस प्रोटेक्शन को इस्तेमाल करने के लिए वो जो यूज़र्स हैं उन्हें सबसे पहले एक ट्रेनिंग प्रोग्राम से जाना पड़ता है, ताकि वो जो यूज़र्स हैं उन्हें हाइट और एक्सेस प्रोटेक्शंस के बारे में पता चल सके कि उसका किस प्रकार इस्तेमाल करना चाहिए। हाइट और एक्सेस प्रोटेक्शंस इक्विपमेंट जो है उसे कॉम्पिटेंट पर्सन्स के द्वारा पीरियोडिकली, जैसे कि वीकली हो, 15 डेज हो या फिर 1 मंथ हो, इनमें उसको इंस्पेक्ट करना है और कॉम्पिटेंट पर्सन ही उसे डिसाइड करेगा कि ये अभी यूज़ करने के लिए फिट है कि नहीं है। अगर वो मान लो कि यूज़ करने के लिए फिट नहीं है या फिर वो डैमेज है तो उसे इमीडिएटली रिप्लेस करना है। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं कि हाइट और एक्सेस प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के क्या एग्जाम्पल्स हैं। जैसे कि फॉल अरेस्ट सिस्टम, ये हाइट एंड एक्सेस प्रोटेक्शन में आता है। Body harness, lowering harness, rescue lifting, energy absorbers and others, ये सारे जो है वो हाइट एंड एक्सेस प्रोटेक्शन के एग्जाम्पल्स है।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
फुल बॉडी हार्नेस, जिसे हम सेफ्टी बेल्ट भी कहते हैं, तो ये जो सेफ्टी बेल्ट है ये क्यों रिक्वायर होता है, चलिए जानते हैं। सेफ्टी बेल्ट जो है वो आदमी को प्रोटेक्ट करता है। जब भी कोई पर्सन ऊंचाई पर काम करता हो, जैसे कि एलिवेशन हो या फिर क्लोज जैसे लोकेशंस होता है या फिर कंटेनर्स हो, वहाँ पर अगर कोई पर्सन काम कर रहा है और काम करते वक्त अगर उसका जो बॉडी बैलेंस है वो अगर लूज हो जाए या फिर कहीं पर उसका पैर स्लिप हो जाए तो उसके कारण जो है वो नीचे गिरने की संभावना होती है। तो वो नीचे गिरकर उसको इंजुरी ना हो इसलिए ये जो है ये फॉल प्रोटेक्शन होता है, जिसका नाम है सेफ्टी बेल्ट।
फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
फुल बॉडी हार्नेस के क्या क्लासिफिकेशन होते हैं। फुल बॉडी हार्नेस के जो क्लासिफिकेशन है वो हम Indian standard industrial safety belt and harness उसके specification I S three five two one nineteen ninety nine के हिसाब से देखने वाले हैं। तो चलिए अब जानते हैं और देखते हैं कि ऐसे वो कौन से क्लासिफिकेशन है। तो इसमें जो है class A, class D, class E, class L और क्लास पी होते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि ये क्या रिप्रेजेंट करता है। तो क्लास ए का जो फुल बॉडी हार्नेस है वो रिप्रेजेंट करता है फॉल अरेस्टिंग को। उसका मतलब ये होता है कि इस क्लास का जो सेफ्टी बेल्ट है इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया है ताकि जब भी कोई पर्सन ऊंचाई से गिरने वाला हो या फिर गिर रहा हो तो उस दौरान उसको ये जो बेल्ट है वहीं पर ही अरेस्ट कर लेता है और उसके बॉडी को सपोर्ट करता है। क्लास ए हार्नेस में एक डी रिंग होती है जो दोनों शोल्डर स्ट्रैप के बैक साइड पर होती है और इस क्लास ए सेफ्टी बेल्ट की जो प्रोविजन है वो प्रोवाइड की गई है I S three five two one nineteen ninety nine के तहत, जिसको अप्रूव किया है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने। फिर उसके बाद जो है क्लास डी वो रिप्रेजेंट करता है कंट्रोल डिसेंट को, यानी कि ऊंचाई से जब भी आप नीचे आते हो तो उस दौरान ये जो फुल बॉडी हार्नेस है वो उसको कंट्रोल करता है। क्लास डी हार्नेस में फ्रंट या फिर साइड माउंटेड डी रिंग होता है और इसकी भी जो प्रोविजन है वो प्रोवाइड की गई है फॉल अरेस्ट करने के लिए, वो भी I S three five two one nineteen ninety nine की तहत से, और ये भी जो है वो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड से अप्रूव है। फिर उसके बाद है क्लास ई, वो रिप्रेजेंट करता है वर्टिकल एंट्री और एग्जिट को, जिसे हम कन्फाइन स्पेस की एंट्री या फिर एग्जिट कह सकते हैं। इसको इस प्रकार डिजाइन किया गया है कि जब भी आपको कन्फाइन स्पेस में वर्टिकल पोजीशन में एंट्री करना हो या फिर एग्जिट करना हो तो उस दौरान इस हार्नेस का इस्तेमाल करना होता है। और ये जो क्लास ई हार्नेस है इसमें स्लाइडिंग डी रिंग होती है हर एक शोल्डर जो स्ट्रैप है वहां पर, और इसकी भी जो प्रोविजन है वो डबल रोप लाइफ लाइन के लिए की गई है, जिसको कंफर्म किया है I S three five two one nineteen ninety nine के तहत से, और ये भी जो है ये ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड से अप्रूव है। फिर उसके बाद आता है क्लास एल, वो रिप्रेजेंट करता है लैडर क्लाइंबिंग को। तो इस टाइप का जो हार्नेस है वो इसलिए डिजाइन किया गया है ताकि जब भी आपको लैडर का इस्तेमाल करना हो या फिर टावर का इस्तेमाल करना हो और उसके ऊपर अगर आपको चढ़ना हो तो वहां पर इस हार्नेस का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस टाइप के हार्नेस में एक या फिर दो डी रिंग होती है और वो जो डी रिंग है वो अटैच होती है हार्नेस के फ्रंट साइड में, और इस हार्नेस को भी कंफर्म किया गया है I S three five two one nineteen ninety nine के तहत से, और इसको भी जो है वो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने अप्रूव किया है।
फिर उसके बाद आता है क्लास पी, जो रिप्रेजेंट करता है वर्क पोजिशनिंग को। और इस हार्नेस को इसलिए डिज़ाइन किया गया है ताकि जब भी कोई वर्क ऑपरेशंस आप कर रहे हो तो उस दौरान वहां पर पोजीशंस के लिए आपको इस हार्नेस का इस्तेमाल करना होता है। इस टाइप के हार्नेस में जो डी रिंग होता है उसको माउंटेड किया गया रहता है वेस्ट लेवल में, यानी कि कमर के लेवल में। और ये भी जो सेफ्टी हार्नेस है इसको कंफर्म किया गया है I S three five two one nineteen ninety nine की तहत से, और इसको भी जो है वो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने अप्रूव किया है। दोस्तों आपको एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि जो भी क्लास डी हार्नेस है, क्लास ई हार्नेस है, क्लास एल हार्नेस है और क्लास पी के जो भी हार्नेसेस है वो सभी के सभी क्लास ए हार्नेस की रिक्वायरमेंट फुलफिल करते हैं।